नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानकारी देंगे कि बिना अपनी ज़मीन बैंक के पक्ष में बंधक किए, बिना किसी गारंटर के आपको कितने रुपए तक का Kcc loan मिल सकता है। क्योंकि मेरे पास बहुत सारे दोस्तों के, बहुत सारे व्यूवर्स के कमेंट्स आते हैं कि सर अगर हम अपनी ज़मीन को बैंक के पक्ष में बंधक ना करें, यानी अगर हमारी ज़मीन पर आदेश ना चढ़े कि हमारी ज़मीन बैंक में बंधक है, तो हमें कितने रुपए तक का Kcc loan मिल सकता है, यानी बिना ज़मीन बंधक किए कितने रुपए का Kcc loan मिल सकता है। साथ ही अगर हम कोई गारंटर ना दें, यानी अपनी लोन की फाइल पर किसी भी गारंटर के साइन ना कराएं, तो हमें कितना Kcc loan मिल सकता है। इसी विषय पर आज के इस वीडियो में हम आपको विस्तार से जानकारी देने वाले हैं कि आखिर बिना ज़मीन को बंधक किए, बिना किसी गारंटर के आपको अधिकतम कितने रुपए का Kcc loan मिल सकता है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें, आप लोगों को इस पूरे विषय पर विस्तार से जानकारी दें उससे पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। साथ ही चैनल पर नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आप सभी को पता है कि रुपए तीन लाख तक का Kcc loan आपको चार परसेंट की सालाना ब्याज दर पर बैंकों से बहुत ही आसानी से मिल जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि Kcc loan इतना सस्ता और इतना अच्छा है, इसमें कोई मंथली इंस्टॉलमेंट नहीं होती है, इसीलिए किसान इस लोन को लेने के लिए लालायित रहते हैं। इसीलिए सभी किसान इस Kcc loan को लेना चाहते हैं। पहली चीज़ हो गई इसकी ब्याज दर जो कि चार परसेंट वार्षिक होती है। दूसरी चीज़ होती है इसका रिपेमेंट, इसमें आपको मंथली इंस्टॉलमेंट नहीं देती है, आपको साल में एक बार इस खाते में पूरा पैसा जमा करके, वहीं कुछ बैंक आपको ये भी फैसिलिटी देते हैं कि आप साल में एक बार सिर्फ ब्याज ले आइए और हम आपके खाते का पलटा कर देंगे, यानी टर्नओवर कर देंगे। इससे आपका खाता हमेशा सही रहेगा, यानी आपके पास जो मूलधन है, जो प्रिंसिपल अमाउंट है, वो हमेशा आपके पास रहेगा। आप सिर्फ प्रतिवर्ष ब्याज देते रहिए और आप पैसे को यूज करिए। और ये जो Kcc loan है बहुत कम डॉक्यूमेंट पर आसानी से किसानों को मिल जाता है, इसी वजह से सभी किसान इस Kcc loan को लेने के लिए लालायित रहते हैं। लेकिन अब बहुत सारे किसान ये चाहते हैं कि हमारी जो इंतखाब है, हमारी जो ज़मीन के दस्तावेज हैं, उस पर यह आदेश ना चढ़ा हो कि फला बैंक से आपने लोन ले रखा है। क्योंकि अगर आपकी इंतखाब पर जब कोई आदेश चढ़ा होता है तो आप अगर किसी की गारंटी लेने कोर्ट जाते हैं तो वहाँ पर आपकी जो इंतखाब है वो इनवैलिड हो जाती है, क्योंकि कोर्ट में वही इंतखाब वैलिड मानी जाती है जो कहीं भी बंधक ना हो, जिस पर कोई भी लोन ना हो। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको Kcc loan भी मिल जाएगा और आपकी ज़मीन पर आदेश भी नहीं चढ़ेगा। बैंक आपको कितने रुपए का लोन दे सकती है जिसमें बैंक आपकी ज़मीन को अपने पक्ष में बंधक नहीं करती है, उसकी हम आपको लिमिट बताने वाले हैं। साथ ही बहुत सारे लोगों का यह भी सवाल रहता है कि जब मैं अपनी ज़मीन बैंक को दे रहा हूं तो फिर मुझे गारंटर देने की क्या आवश्यकता है। बैंक बोलती है कि एक गारंटर या फिर दो गारंटर लेकर के आइए, अपनी फाइल पर साइन कराइए, तभी हम आपको Kcc loan देंगे। तो इस पर भी हम आपको जानकारी देने वाले हैं कि अगर आप गारंटर नहीं देना चाहते, आप अपनी ज़मीन बंधक नहीं करवाना चाहते, तो आपको कितने रुपए तक का Kcc loan मिल सकता है। तो दोस्तों इसका जवाब यह है कि अगर आप अपनी ज़मीन को बंधक नहीं कराना चाहते, कोई भी गारंटर नहीं देना चाहते, आप Kcc loan प्राप्त करना चाहते हैं तो उसकी जो सीमा रखी गई है वो है एक लाख साठ हज़ार रुपये। जी हाँ दोस्तों, अगर एक लाख साठ हज़ार रुपये तक का आप Kcc loan लेते हैं तो आपकी इंतखाब पर आदेश नहीं चढ़ता है, यानी बैंक आपकी ज़मीन को अपने पक्ष में बंधक नहीं करता है। आपकी जो इंतखाब है वो फ्रेश रहती है, उस पर कोई भी आदेश बंधक का नहीं चढ़ता है कि आपने इस बैंक से लोन लिया है। और एक लाख साठ हज़ार तक आप लोन ले सकते हैं, लेकिन वो आपकी इंतखाब पर आदेश नहीं आता है। ये सरकार का आदेश है कि जो किसान एक लाख साठ हज़ार तक Kcc loan लेंगे उनकी ज़मीन बैंक बंधक नहीं करेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक लाख साठ हज़ार रुपये तक अगर आप लोन लेते हैं तो आपकी ज़मीन बंधक मुक्त रहती है, उस पर कोई भी आदेश या कोई भी चार्जेस ज़मीन पर नहीं लगते हैं। वही चीज़ होती है गारंटर पर, लेकिन यहाँ पर ये बैंक टू बैंक वेरी करता है। कुछ बैंक आपसे एक साठ के ऊपर गारंटर की डिमांड कर देते हैं, कुछ बैंक हैं दो लाख तक आपसे कोई भी गारंटर नहीं लेते हैं। तो ये बैंक टू बैंक वेरी करता है। वैसे अगर आप एक लाख साठ हज़ार तक का Kcc loan लेंगे तो ना ही आपको गारंटर देने होंगे और ना ही आपकी ज़मीन बंधक की जाएगी। ये होता है इसका प्रोसीजर। अगर आप एक लाख साठ हज़ार रुपये से अधिक का Kcc loan लेते हैं तो फिर वहाँ पर आपको गारंटर भी देना होगा और आपकी ज़मीन भी बैंक बंधक कर लेगा। तो ये चीज़ आपको दिमाग में रखनी है। अगर आप चाहते हैं कि हम अपनी ज़मीन को बंधक नहीं कराना चाहते, Kcc loan लेना चाहते हैं, तो आप रुपये एक लाख साठ हज़ार तक का Kcc loan प्राप्त कर सकते हैं, उसमें आपकी ज़मीन को बंधक नहीं किया जाएगा। दोस्तों आशा करते हैं आप लोग समझ पाए होंगे कि कितने रुपए का Kcc loan लेने पर आपकी ज़मीन बैंक बंधक नहीं करेगा, यानी बिना बंधक के आपको कितना Kcc loan मिल सकता है। मैंने पूरी जानकारी आपको दे दी है, फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट है, कोई सवाल है, तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर आप लोग हमारे इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं, मैं वहां पर भी आपको रिप्लाई कर दूंगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।